जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप जानते हैं कि मैं आपके लिए कुछ उपाय टिप्स लेके आती हूँ। आज भी मैं कुछ ऐसा ही उपाय टिप्स लेके जिनको करने से अगर आपके जीवन में जो भी परेशानी है उसे आप निजात पा सके। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन बटन को जरूर दबाना जिससे कि मेरे वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आज का जो मैं उपाय लेके उन बच्चों के लिए लेके आई जिनके विवाह में विलंब आ रहा है, संजोग बन नहीं पा रहे हैं, रिश्ते की बात चलते चलते रिश्ते टूट जाते हैं, मायूसियत छा चुकी है, तो उन्हें क्या करना चाहिए? बहुत ही अचूक सा उपाय है। मगर हाँ, यही बोलूंगी, कोई भी उपाय कीजिए विश्वास निष्ठा के साथ कीजिए, तभी उसका फल मिलता है। अगर हम विश्वास के साथ नहीं करते हैं तो हमें किसी भी कार्य में सफलता नहीं मिलती है। तो कितने भी उपाय हो, कुछ भी हो, उसमें विश्वास अवश्य होना चाहिए। करने से पहले आपके अंदर ये होना चाहिए कि हम ये उपाय कर रहे हैं तो हमारे जीवन में जो भी विवाह संबंधी अड़चने आ रही है वो अवश्य दूर होगी, हमारा विवाह अच्छे घर में होगा, हमें अच्छा जीवन साथी अवश्य मिलेगा, भगवान हम पे अपनी कृपा दृष्टि अवश्य बनाएंगे। ऐसा सोचते हुए कोई भी उपाय करना चाहिए। तो आज का उपाय मैं कुछ ऐसा ही लेके आई हूँ, बहुत अचूक सा और बहुत ही आसान सा उपाय है। आपको एक मैं मंत्र बताऊंगी, उस मंत्र का आपने जाप करना है। आपके विवाह संबंधी जो भी अड़चने हैं वो सारी दूर हो जाएंगी। आपने करना क्या है, मंगलवार के दिन आपकी क्षमता है, क्षमता के अनुसार करना है। आपने एक फोटो लानी है श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की, वो भी साथ में ही होनी चाहिए, अलग नहीं। जैसे कि आप जानते हैं श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की जोड़ी के साथ में आप मूर्ति ले आए किसी भी धातु की या पत्थर की बनी हुई, या आपकी जो भी क्षमता है, अगर नहीं है तो आप एक फोटो भी ला सकते हैं, जैसे गत्ते पे बने हुए होते हैं या कोई फ्रेम में होते हैं, आप वैसे भी ला सकते हैं। आपने मंगलवार के दिन ही लाना है श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की मूर्त को, ठीक है, या फोटो जो भी है आप ले आए। नहा धो के स्वच्छ हो जाइए, आसन ले लीजिए। आसन आपने अवश्य लेना है, लाल या पीले रंग का लेना है, काले रंग का नहीं लेना है, ध्यान रखिएगा। लाल या पीले रंग का आसन ले लीजिए। मंदिर के समक्ष, जो भी आपका मंदिर है आप वहां पे उसके समक्ष बैठ जाइए। पंचामृत आप पहले दिन जैसे अगर लेके आए हैं तो आपने पंचामृत से स्नान अवश्य कराना होता है। पंचामृत में आप जानते हैं कि क्या क्या चीजें लगती हैं, बताने की आवश्यकता नहीं है, फिर भी बता दे रही हूँ। दूध, दही, शहद, गंगा जल और घी, इन पांचों चीजों को मिला लीजिए। उसके बाद आपने इसे स्नान या छींटे जो भी आपने देने हैं वो कर लीजिए। फिर आपने फूल माला अर्पण करना है, वस्त्र आदि जो भी है वो अर्पण कर दीजिए। अक्षर चढ़ाइए, तिलक लगाइए, सिंदूर चढ़ाइए, सिंदूर से लगा सकते हैं, पीले चंदन से लगा सकते हैं, लाल चंदन से तिलक लगा सकते हैं। जैसे भी आप पूजा आराधना करते हैं आपने वैसे ही आराधना करनी है। धूप दीप नैवेद्य चढ़ाइए। उसके बाद आपने दीपक अवश्य प्रज्वलित करना है, वो कीजिए। भोग में आपकी जो इच्छा है आप वो चढ़ाइए, मगर हाँ तुलसी अवश्य चढ़ाइएगा।
इसके बाद आपका जो मेन है, मैं आपको जो मंत्र बताने जा रही हूँ, मंत्र बोलने में बिल्कुल गलती मत करना। मंत्र आपने सिर्फ 21 बार ही बोलना है और ऐसा आपने लगातार कम से कम 40 दिन तो अवश्य करना है। आप देखेंगे कि आपने जब ये किया ना तो आपका शीघ्र शीघ्र अति शीघ्र रिश्ता पक्का अवश्य होगा। यकीन मानिए, विश्वास के साथ गिनना, ठीक है। तो मंत्र आप नोट कर लीजिए बच्चों, मंत्र में बिल्कुल भी गलती नहीं होनी चाहिए। मंत्र इस तरह से है, ओम सृष्टिकर्ता मम विवाह कुरु कुरु स्वाहा। फिर से मैं एक बारी बता दे रही हूँ, ओम सृष्टिकर्ता मम विवाह कुरु कुरु स्वाहा। आपने यह मंत्र 21 बार बोलना है। मंगलवार के दिन ही आपने श्री लक्ष्मी नारायण भगवान की मूर्त लानी है, पूजा पाठ करनी है। फिर आपने यह मंत्र रोज 21 बार आप मंदिर में नहा धो के स्वच्छ हो जाइए, आसन अवश्य लेना है और श्री लक्ष्मी नारायण भगवान के सम्मुख बैठ के आपने दीपक प्रज्वलित करके फिर इस मंत्र का 21 बार जाप अवश्य करना है। तो आपके जीवन की जो भी परेशानी है वो श्री लक्ष्मी नारायण भगवान अवश्य दूर करेंगे। मन में श्रद्धा विश्वास के साथ ये उपाय करना। अब मुझे आगे दीजिए, मैं चलती हूँ, मैं फिर आऊंगी इसी तरह के छोटे छोटे से उपाय, टिप्स और टोटके के साथ में। और हाँ, आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा लिखना ना भूलना। जय श्री कृष्णा दोस्तों।